आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आँख की समंजन क्षमता की। हमारी आंखें जब दूर रखी या नज़दीक रखी वस्तुओं को जब देखती है तो नेत्र लेंस के फोकस दूरी को अब घटाती बढ़ाती है। नेत्र लेंस होता है वो सिलियरी मांसपेशियों के बीच फंसा होता है, तो सिलियरी मांसपेशियों के सिकुड़ने और फैलने से नेत्र लेंस की मोटाई घटती बढ़ती है, जिसके कारण उसकी फोकस दूरी भी घटती बढ़ती है। तो जब दूर की वस्तुओं को जब देखना होता है तो आँख अपने नेत्र लेंस की फोकस दूरी को बढ़ा देती है, और जब निकट की वस्तुओं को देखना होता है तो आँख अपने नेत्र की फोकस नेत्र लेंस के फोकस दूरी को घटा लेती है। तो आँख के इस क्षमता को समंजन क्षमता कहा जाता है, और इसी क्षमता के कारण हम एक ही लेंस से नेत्र लेंस, नेत्र में एक ही लेंस होता है, उसी लेंस से हम दूर की वस्तुओं को भी आसानी से देख सकते हैं और निकट की वस्तुओं को भी आसानी से देखा जा सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं नेत्र लेंस से संबंधित दोष, डिफेक्ट्स क्या-क्या होते हैं। तो ऐसे तो नेत्र से, आँख से संबंधित बहुत सारे, आँख से संबंधित बहुत सारे दोष हैं, लेकिन प्रकाश से रिलेटेड, लाइट से रिलेटेड जो दोष है वो तीन प्रकार के हैं। एक निकट दृष्टि दोष, दूसरा दूरदृष्टि दोष और तीसरा जरा दूरदर्शिता। निकट दृष्टि दोष में किसी व्यक्ति को दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है, तो इस दोष को निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। जबकि जब किसी व्यक्ति को नज़दीक की वस्तु अगर नहीं ठीक से दिखाई देती तो उसे दूर दृष्टि दोष कहा जाता है। और कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं जिन जिन्हें न दूर की वस्तु ठीक से दिखाई देती है और न निकट की वस्तु साफ-साफ दिखाई देती है, तो इस प्रकार के दोष को जरा दूरदर्शिता कहा जाता है। अब यहाँ से इन तीनों दोषों को दूर करने के लिए अलग-अलग प्रकार के लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती तो वैसे लोगों को उसके आँख के क्षमता के अनुसार अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है उनके चश्मे में। और जब किसी व्यक्ति को निकट की वस्तु नहीं दिखाई देती तो उनके चश्मे में उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। जबकि अगर किसी वस्तु किसी को ज़रा दूरदर्शिता है जिसमें ना तो दूर की वस्तु दिखाई देती है और नहीं निकट की वस्तु, तो उसमें बाईफोकल लेंस ये या सिलेंड्रिकल लेंस भी उसे कहा जाता है, उसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें अवतल और उत्तल दोनों प्रकार के लेंस लगे होते हैं। उस चश्मे में जो ऊपर की ओर लगा होता है वो अवतल लेंस होता है, जो नीचे की तरफ लगा होता है वो उत्तल लेंस होता है। मानव नेत्र में जो दोष उत्पन्न होते हैं, निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, वो दो कारणों से उत्पन्न हो सकते हैं। एक तो नेत्र लेंस के फोकस दूरी घटने या बढ़ने के कारण, और दूसरा है नेत्र गोलक की लंबाई घटने या बढ़ने के कारण। जब नेत्र गोलक की लंबाई बढ़ जाती है या घट जाती है तो हमेशा किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के सामने में बन जाता है या रेटिना के पीछे बनता है। इस कारण से आ, कोई भी व्यक्ति उस प्रतिबिंब का ठीक ठीक से अंदाज़ा नहीं लगा पाता कि वो किस तरह का प्रतिबिंब है, और इसी कारण से उसके आंखों में ये दोष उत्पन्न होता है। इस दोष का निवारण लेंस के माध्यम से किया जाता है, जिसमें उत्तल या अवतल लेंस का उपयोग सभी आंखों के लिए अलग-अलग क्षमता की उत्तल या अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। इस वीडियो में हम वायुमंडलीय अपवर्तन के बारे में बात करेंगे। हम जानते हैं कि पृथ्वी चारों तरफ से वायु के एक आवरण से घिरा हुआ है, जिसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है, और वायु जितना ऊपर ऊपर होता है वो उसका घनत्व उतना ही कम होता है, और जो पृथ्वी के सतह के काफ़ी निकट है उस वायु का घनत्व बहुत ज़्यादा होता है। और यहाँ से वायुमंडल में वायु वायु का जो अपवर्तनांक होता है वो वायु के घनत्व पर निर्भर करता है। वायु का घनत्व जितना अधिक होता है उसका अपवर्तनांक उतना ही ज़्यादा होता है। और जो सबसे ऊपरी सतह है वायु का, उसका अपवर्तनांक लगभग लगभग एक होता है, और जो पृथ्वी के सतह से काफ़ी निकट है वायु का एक सतह, तो उसका अपवर्तनांक एक से थोड़ा ज़्यादा होता है। इसी कारण से जब कोई प्रकाश किरण जब वायुमंडल में प्रवेश करती है तो अलग-अलग अपवर्तनांक होने के कारण वो सीधा ना आकर के थोड़ा सा मुड़ जाती है, और इसी घटना को वायुमंडलीय अपवर्तन कहा जाता है। इसका उदाहरण है, जैसे अगर कहीं चूल्हा जल रहा हो या कहीं पे मोमबत्ती जल रहा हो तो उसके जब ऊपर देखेंगे तो वायु आ, से जब प्रकाश आती है तो वो मुड़ी हुई या उससे कोई उसके आर पार जब देखा जाता है तो दूसरे तरफ की जो वस्तु होती है वो झिलमिलाती हुई नज़र आती है जाता है। ये एक वायुमंडलीय अपवर्तन का एक एग्जाम्पल है। प्रकाश का प्रकीर्णन। जब भी प्रकाश किरण वायुमंडल में प्रवेश करती है तो वायुमंडल में तैर रहे बहुत छोटे-छोटे धूल कण पे जब पड़ती है तो वो धूल कण से परावर्तित होकर वायुमंडल में चारों ओर फैल जाती है। वो प्रकाश के इस फैलने की क्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहा जाता है।
या दूसरे शब्दों में इस प्रकार भी कह सकते हैं कि प्रकाश का वायुमंडल में चारों ओर फैल जाना प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाता है।